रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। आपको बता दें, ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह का निधन हो गया है। दरअसल कुन्नूर हेलीकॉप्टर हादसे में घायल हुए थे वरुण सिंह, जिसके बाद सात दिन बाद आज उन्होंने दम तोड़ दिया। सीडीएस जनरल बिपिन रावत के साथ ही हेलीकॉप्टर में वरुण सिंह सवार थे और उस हादसा में हादसे में काफी ज्यादा घायल हो गए थे, जिसके बाद अस्पताल में वरुण सिंह को भर्ती कराया गया था। बीते सात दिन से उनका इलाज चल रहा था, जिसके बाद आज वरुण सिंह ने दम तोड़ दिया है। ऐसे में आपको बता दें, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी श्रद्धांजलि उन्हें दी है। दरअसल सात दिन पहले यानी कि 8 दिसंबर को तमिलनाडु के कुन्नूर में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में घायल हुए ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह भी अब नहीं रहे। सात दिनों तक संघर्ष करने के बाद बेंगलुरु के अस्पताल में दम उन्होंने तोड़ दिया। वरुण जनरल बिपिन रावत के साथ हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुए थे। तो ऐसे में इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर ग्रुप कैप्टन आपको बता दें वरुण सिंह का निधन हो गया है। तमिलनाडु के कुन्नूर के पास 8 दिसंबर को वायुसेना का एक हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें chief of defence staff general Bipin Rawat, उनकी पत्नी और 11 अन्य लोगों की भी जान चली गई थी। दुर्घटना में ग्रुप कैप्टन अकेले जीवित व्यक्ति बचे थे, जबकि अन्य सभी की जान जा चुकी थी। ऐसे में बुधवार को हुए इस हादसे में प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका रावत और 11 अन्य सैन्य कर्मियों की मृत्यु हो गई थी। वहीं वरुण सिंह गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिसके बाद उनका लगातार इलाज चल रहा था। हालांकि अस्पताल भी बदला गया था, लेकिन आखिरकार आज वो जिंदगी की जंग हार गए और ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह का निधन हो गया है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.